नमस्कार, स्वागत है आप सभी का फिर से एक नए वीडियो में। मैं हूं अभिषेक और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल iDeal YouTuber। बहुत बहुत स्वागत है आपका। स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कि बोनाफाइड सर्टिफिकेट क्या होता है, बोनाफाइड सर्टिफिकेट कहाँ बनता है, इसका क्या काम होता है, इसके बारे में पूरा इन्फॉर्मेशन जो है वो देने वाले हैं। कैसे बनेगा, उसके लिए आपको जो लेटर है, ठीक है, वो कैसे लिखना है, अपने डिपार्टमेंट को लेटर कैसे लिखना है, उसका भी फॉर्मेट हम आपको देंगे। इस वीडियो को पूरा देखिएगा। बोनाफाइड सर्टिफिकेट को लेकर के कोई भी कंफ्यूजन है ना, तो आपको इस वीडियो में मैं क्लियर कर दूंगा। बस वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, सारा डाउट जो है वो क्लियर हो जाएगा इस वीडियो के इंद होते होते। आपको एक कमेंट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, किसी यूट्यूबर की वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी अगर आप इस वीडियो को देख लेते हैं तो। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, ताकि आने वाले हर एक वीडियो के अपडेट सबसे पहले आपको मिल सके। अगर आपने मेरे TELEGRAM CHANNEL को ज्वाइन नहीं किया है तो जा करके जल्दी से ज्वाइन कीजिए और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आपसे कोई अपडेट जो है वो मिस ना हो पाए। स्टूडेंट, बोनाफाइड सर्टिफिकेट क्या होता है, यहाँ पे बहुत से स्टूडेंट को कंफ्यूजन होता है। अभी बिहार ugeac का काउंसलिंग चल रहा है, ठीक है। अगर आप किसी इंस्टीट्यूट के लिए, किसी कोर्स के लिए, किसी कॉलेज के लिए अगर बोनाफाइड सर्टिफिकेट आपको कहा जाता है बनवाने के लिए, तो उसका क्या प्रोसेस है, बोनाफाइड सर्टिफिकेट कैसे बनता है, सबका प्रोसेस सेम होता है। कहाँ से बनेगा, कैसे बनेगा, अगर आप इसको समझ जाते हैं ना तो आप बोनाफाइड सर्टिफिकेट आसानी से बनवा पाएंगे। इसके लिए क्या करना होता है, सारी चीज़ों को हम स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में देखेंगे। अभी BIHAR ENGINEERING का जो है मॉपअप राउंड का काउंसलिंग चल रहा है, उसमें रैंक कार्ड जब आप आया है, जो मेरिट लिस्ट आया है ना, उसमें एक बोनाफाइड सर्टिफिकेट का चर्चा किया गया है। स्टूडेंट को इस चीज़ को सुन के ना उनको पसीने आने लगे हैं, ठीक है। जब यहाँ पे आइएगा आप तो देखिए बोनाफाइड सर्टिफिकेट में यहाँ पे लिखा गया है कि बोनाफाइड सर्टिफिकेट साथ लाना है, तो बच्चे को पसीने आने लगे हैं कि बोनाफाइड सर्टिफिकेट का क्या होता है, कहाँ से बनेगा। तो आप लोग घबराइए मत, iDeal YouTuber आपके साथ है, हर एक स्टेप पर आपके साथ रहेगा। तो इस वीडियो को पूरा देखिए। तो स्टूडेंट, सबसे पहले आपको क्या करना है कि बोनाफाइड सर्टिफिकेट कहाँ से बनेगा, ठीक है। तो स्टूडेंट क्या होगा, बोनाफाइड सर्टिफिकेट उस इंस्टीट्यूट से बनेगा, उस कॉलेज से बनेगा जहां आपने अभी एडमिशन ले लिया है। अगर आपने कहीं एडमिशन नहीं लिया है तो आपका बोनाफाइड सर्टिफिकेट जो है वो नहीं बनेगा। बोनाफाइड सर्टिफिकेट जो होता है वो बनता है कॉलेज में एडमिशन के बाद, जो आपको अप-, जिस कॉलेज में एडमिशन हुआ है वो कॉलेज आपको बना करके देगी। इसके लिए क्या होता है, एक अप्लीकेशन लिखना होता है। अप्लीकेशन कैसे लिखना होता है वो मैं आपको लास्ट में बताऊंगा, ठीक है।
देखिए, बोनाफाइड सर्टिफिकेट ये है रामधारी सिंह दिनकर अभियंत्रण कॉलेज बेगूसराय का। देखिए, एक बोनाफाइड सर्टिफिकेट होता है जिसपे क्या होता है, फी स्ट्रक्चर होता है कॉलेज का, ठीक है। जब आप कहीं लोन अप्लाई करेंगे, किसी बैंक से लोन लेंगे या स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड से लोन लेंगे, तो वो आपको कहेगा कि बोनाफाइड सर्टिफिकेट लाइए। तो बोनाफाइड सर्टिफिकेट पर क्या होता है कि आप किस कॉलेज के स्टूडेंट है उस कॉलेज का पूरा डाटा रहेगा। उसके बाद उस कॉलेज का जो रहेगा वो पूरा फी स्ट्रक्चर रहेगा। देखिए, ये कॉलेज का पूरा फी स्ट्रक्चर रहेगा। उसके बाद यहीं पे नीचे क्या रहेगा, कॉलेज का साइन और स्टाम्प रहेगा। ये देख सकते हैं, ये मेरा जो है, ये मेरे कॉलेज का फी स्ट्रक्चर है। मैं अभी गलगोटियाज यूनिवर्सिटी से एमबीए कर रहा हूँ। देखिए, मेरा नाम है अभिषेक कुमार अन्नू, ठीक है। यहाँ मेरा फादर्स नेम है, सेशन बाईस तेईस का है और यहाँ पे नीचे देखिए कि फी स्ट्रक्चर दिया गया है, ठीक है। फर्स्ट ईयर का कितना फ़ी है, सेकेंड ईयर का कितना फ़ी है, हॉस्टल टोटल फ़ी कितना है, हॉस्टल का फ़ी कितना है, ये आपको क्या होगा, कॉलेज बना करके देगी, ठीक है। अगर आप कहीं एडमिशन लेते हैं, काउंसलिंग डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में अगर आपसे बोनाफाइड सर्टिफिकेट मांगा जाता है तो वो क्या होता है कि उसमें फी स्ट्रक्चर जो है वो इंक्लूडेड नहीं रहता है, आपको फी स्ट्रक्चर नहीं देगा। अगर फी स्ट्रक्चर साथ में दे देता है तब भी कोई दिक्कत की बात नहीं है। ये रहा बोनाफाइड का स्ट्रक्चर, जिसमें जिसमें क्या रहेगा कि फी स्ट्रक्चर नहीं रहेगा, इसमें सिर्फ ये मेंशन रहेगा कि आप इस कॉलेज के छात्र हैं जो बिहार इंजीनियरिंग में अभी लग रहा है। देखिए, इसमें यहाँ पे आपका नाम लिखा रहेगा, रजिस्ट्रेशन नंबर रहेगा, बोनाफाइड स्टूडेंट ऑफ यहाँ पे कॉलेज का नाम रहेगा जिस कॉलेज में आपका एडमिशन हुआ है, सेमेस्टर रहेगा, कोर्स रहेगा, ड्यूरेशन कितने से कितने का है, उसके बाद आपका यहाँ पे father's mother date of birth रहेगा और expected year of course completion रहेगा। तो बीटेक चार साल का रहता है और यहाँ पे क्या होगा, आपके कॉलेज का जो होगा वो साइन मुहर होगा। तो आप लोगों ने इतना समझ लिया कि बोनाफाइड सर्टिफिकेट दो तरीकों का होता है। सपोज that अगर आपको बोनाफाइड जैसे ही हुआ, मेरा बोनाफाइड आप देख सकते हैं कि मेरे बोनाफाइड में डिटेल के साथ साथ फी स्ट्रक्चर भी है। अगर आप इसको भी देते हैं तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, यही बोनाफाइड स्ट्रक्चर होता है। बहुत से कॉलेज क्या करते हैं, एडमिशन काउंसलिंग डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में फी स्ट्रक्चर मेंशन नहीं करते हैं, फिर भी कोई दिक्कत की बात नहीं है। अगर आप कहीं लोन लेने के लिए जाते हैं या बिहार स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई करेंगे तो आपको यही फी स्ट्रक्चर वाला जो है बोनाफाइड सर्टिफिकेट लगेगा, ना कि आपको सिर्फ नाम वाला बोनाफाइड लगेगा। अगर आप एडमिशन लेने के लिए जा रहे हैं ना तो आपको ये बोनाफाइड से काम चल जाएगा, लेकिन लोन वगैरह लेने के लिए ये आपको बोनाफाइड सर्टिफिकेट जिस पे आपका फी स्ट्रक्चर होना जो है वो बहुत ज़रूरी है। ये आपके अपने कॉलेज से मिलेगा जहां आपने एडमिशन लिया है। उसके लिए क्या करना होगा, इसके लिए आपको स्टूडेंट एक अप्लीकेशन लिखना होगा अपने कॉलेज में जा करके, ठीक है। कौन कौन सा डॉक्यूमेंट लगेगा वो भी हम आपको इस वीडियो में बताएंगे।
एप्लीकेशन का एक फॉर्मेट जो है वो मैंने तैयार किया है। आप अपने कॉलेज जाएंगे और यहाँ पे देखिए एप्लीकेशन कैसे लिखना है। टू द प्रिंसिपल, आपका जो भी कॉलेज है उस कॉलेज का नाम लिख देना है और यहाँ पे एड्रेस लिख देना है। सब्जेक्ट में आपको लिखना है request bonafide letter for certificate for आपको Admission Counselling लिखना है। अगर आप लोन के लिए या क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई कर रहे हैं, जिस भी चीज़ के लिए अप्लाई कर रहे हैं, तो आपको वो चीज़ यहाँ पे मेंशन कर देना है। उसके बाद नीचे बढ़िए, नीचे आप यहाँ पे क्या लिखेंगे, रिस्पेक्टेड सर लिख देंगे। उसके बाद I am writing this letter to inform you that I am a student of B Tech civil engineering. आपका जो भी डिपार्टमेंट है, जो भी ब्रांच है वो मेंशन कर देंगे। In first year second year जो भी है वो मेंशन कर देंगे। कॉलेज का जो नाम है, एड्रेस है वो मेंशन कर देंगे। ठीक है, आपको कॉलेज का नाम वगैरह जो है, अपना नाम है, I am student of ये कुमार, अपना नाम भी डाल सकते हैं। My family can't afford to pay the education, so I want to take student credit card scheme provided the government of Bihar. ये है, अगर आप बिहार स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड या लोन के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो इस टैगलाइन को लिख सकते हैं, नहीं तो आप इस जगह पर लिख सकते हैं कि for the purpose of counselling document verification BCEC board demand the bonafide certificate for document verification, so I need. ये लिख करके आप यहाँ पे इस लाइन को रिमूव कर सकते हैं। अगर आप स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड के लिए लिख रहे हैं तो ये चलेगा आपका। उसके बाद देन नेक्स्ट क्या है कि I requested you to issue the bonafide certificate is my name इतना इतना स्कीम वेरी इजीली, ये सब आप लिख सकते हैं। स्कीम यहाँ पे लिखा हुआ है तो counselling to complete my document verification आप यहाँ पे चेंज कर देंगे। थैंक यू वगैरह लिख के, सिंसियरली लिख के सिग्नेचर वगैरह कर देंगे आप यहाँ पे। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको अपना यहाँ पर सिग्नेचर कर देना है, स्टूडेंट नेम लिख देना है, father's name, mobile number, phone number, class roll number अगर नहीं है तो रजिस्ट्रेशन नंबर, रोल नंबर आप मेंशन कर सकते हैं, बीसीसी रोल नंबर, उसके बाद सीरियल नंबर लिख देना है, date of birth, home district, ठीक है। और इसके साथ आपको क्या-क्या लगाना है, देखिए क्या-क्या लगाना होगा इसके साथ आपको। तो यहाँ पे है फी रिसिप्ट लगाना होगा, अलॉटमेंट लेटर लगाना होगा, टेंथ क्लास का सर्टिफिकेट लगाना होगा और कास्ट सर्टिफिकेट लगा करके इस सर्टिफिकेट को जब आप कॉलेज में जमा करेंगे तब आपको बोनाफाइड सर्टिफिकेट जो है वो कॉलेज देगा। वो बोनाफाइड सर्टिफिकेट कैसा रहेगा, तो बोनाफाइड सर्टिफिकेट जो रहेगा वो मेरे जैसा रहेगा। देख लीजिए इस तरीका का बोनाफाइड सर्टिफिकेट जो है वो आपको मिलेगा, नीचे रजिस्ट्रार वगैरह का साइन रहेगा। अगर आप एम आई टी मुजफ्फरपुर में अगर आपका एडमिशन होता है तो इस तरीके का आपका बोनाफाइड सर्टिफिकेट मिलेगा, वो मैं आपको बता देता हूँ। देख लीजिए ये बोनाफाइड सर्टिफिकेट जो है वो मुजफ्फरपुर इंजीनियरिंग कॉलेज का है। यहाँ पे आपका नाम लिखा रहेगा, कैटेगरी लिखा रहेगा, कौन सा ब्रांच है, सेमेस्टर लिखा रहेगा। और यहाँ पे नीचे देख लीजिए, ठीक है, यहाँ पे जब आप नीचे देखते हैं तो नीचे आपका जो फी स्ट्रक्चर है वो मेंशन रहेगा। देख सकते हैं एडमिशन फ़ी कितना है, बुक स्टेशनरी चार्ज कितना है, ये सब मेंशन करके जो आपके कॉलेज के रजिस्ट्रार होंगे वो यहाँ पर इसको साइन मुहर करके जो है वो दे देंगे। ये फॉर्मेट आपको बनाने की ज़रूरत नहीं है, इस फॉर्मेट पर कॉलेज आपको बना करके देगा। आपको बस लेटर जो है वो लिख करके अपने जिस कॉलेज में एडमिशन लिया है उस कॉलेज में देना है, आपको बोनाफाइड सर्टिफिकेट जो है वो मिल जाएगा। आप समझ गए होंगे कि दो तरीके का बोनाफाइड सर्टिफिकेट होता है, दोनों का क्या काम होता है। अगर किन्हीं स्टूडेंट को अभी भी बोनाफाइड सर्टिफिकेट को लेकर के कोई डाउट है तो वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट करें। होप कि आप सबों का पूरा डाउट जो है क्लियर हो गया होगा। वीडियो पसंद आया होगा तो एक लाइक जरूर कीजिएगा। वीडियो कैसा लगा एक बार कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताइएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, थैंक्स फॉर वॉचिंग।